महाराज कैसा दान कप फल देता है बुले तमो गुनी वृत्ती से जो दान दिया जाता है प्रमाद और आलश से पूर्वक जो दान दिया जाता है वो दाता को माता के गर्व में फल देता है और जो दान इरश्या और मत्सरता युक्त हो करके दिया जाता है वो बालगपन में बच्पन में सुख देता है और जो दान ब्याधी पीडित हो करके अशक्त हो करके कहा कि वह ऐसा कर दो दिया जाता है वो भृद्धावस्था में फल देता है इसलिए प्रसन्टा पूर्वक और करतव्य बुद्धी से देश, काल और पात्र का विचार करके दान दिया जाए तो समग्र जीवन में उसका प्रतिफल मिलता है दान कैसे करें? पुले देश, काल और अच्छ समय में और उत्तम से उत्तम सत्पात्र ब्राह्मन के मिलने पर दान देना चाहिए हैं यह दान दाता के पाप कैसे कटते हैं प्रश्न किया उत्तर दे रहे हैं जो दान स्विकार करता है, दाता का दान, दाता के दान के साथ, दाता के पाप भी अद्रिष्ट रूप से चल करके आते है, अन्दान जो होता है, ना, दुस्कृतम ही मनुष्या नाम अन्नमासृत्य तिस्थति, मनुष्या के जो दुसित कर्म हैं, दुस्कृतम हैं, दुस्क कि ऐसा लिखा है कि कुक्षव तिस्थति अस्यान्नम बेदा भ्यासेन जीर्यति किसी ने ब्रह्मन ने आपका भोजन किया और फिर वो लगा इखेत वोर्जेत वाब्बा यवस्थदेव वह इत्यादिक मंत्रपाथ करने में लगा उसका भोजन जीर्न हो गया तो कुक्षव इसे सब्सठाथि अस्यान्नम बेदा भ्यासेन जीर्यति कि जिस व्यक्ति ने आप का भोजन किया उसका भोजन यादि वेदा भ्यासे बेध पाठ से जीर्न होड़ा था बेध भजन की साथ में जीरन हो, उसका पुर्णी तो होगा?